हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो का टॉपिक उन पेरेंट्स के लिए है जो नॉन म्यूजिकल हैं। टॉपिक है कि क्या आपको कैसे पता चलेगा कि आपका बच्चा जो है वो उसकी म्यूज़िक एजुकेशन सही डायरेक्शन में जा रही है या नहीं जा रही है। ये थोड़ी कंफ्यूजन रहती है उन पेरेंट्स को जो नॉन म्यूज़िकल हैं, पता नहीं चलता है कि सही सीख रहा है नहीं सीख रहा है, क्या करें क्या ना करें। ऐसा मेरे पास कई बार क्वेश्चंस भी आते हैं। तो कुछ पॉइंट्स मैं आपको आपके साथ डिस्कस करूंगा इस वीडियो में और उससे वो कंफ्यूजन आपकी दूर होगी। तो इसमें एक फेज़ ये आता है, सबसे पहले जब आपका बच्चा छोटा है, चार साल, पाँच साल, दस साल, तो आपको लगता है कि अब इसको म्यूज़िक सिखाना चाहिए। तो उस केस में क्या है कि सबसे पहले तो आपको लगेगा कि हाँ ये कुछ म्यूज़िक चलता है तो ये थोड़ा डांस करता है, या इसको गाना गाना अच्छा लगता है, या इसको गाने सुनना अच्छा लगता है। ये कुछ हिंट्स होते हैं जो कि आपको पता चलता है कि ये बंदा, ये बच्चा जो है म्यूज़िक में इंटरेस्टेड है, अब इसको हमें सिखाना चाहिए। ठीक है, तो आपने ऑब्जर्व किया कि your kid is talented, he is musical, he wants to listen to the music. ठीक है, अब आप छोटी मोटी चीज़ें ये कर सकते हैं। सबसे पहले, अभी क्लास ज्वाइन नहीं करी आपने, उससे पहले की बात हो रही है, ठीक है, उसको आप आ, उसको बोलो बेटे कौन कौन सा गाना पसंद है, ये गाना तेरे को पसंद है, उसकी लिस्ट में डाल दो, उसकी एक प्लेलिस्ट बनाओ, जो जो गाने उसको पसंद हैं वो बार बार उसको सुनाएं। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इस पॉइंट को हल्के में नहीं लीजिएगा, क्योंकि आगे म्यूज़िक एजुकेशन में ये पॉइंट आपको बहुत काम आता है। उसको पता होना चाहिए बच्चे को कि ये ये गाना मुझे पसंद है, ऐसे एकदम कौन सा गाना पसंद है, ये गाना पसंद है, कौन सा गाना पसंद है, ये गाना पसंद है। क्योंकि क्या होता है कि जब वो म्यूज़िक सीखेंगे तो जो गाने उनको ऑलरेडी आते हैं, पसंद हैं, वो गाने अगर वो सीखते हैं तो ऐसा देखा गया है कि उनकी म्यूज़िक एजुकेशन जो है वो स्पीड से चलती है। ठीक है, तो इसको इग्नोर नहीं करना, फेवरेट सॉन्ग्स की लिस्ट ज़रूर बनानी है, उन गानों को बार बार सुनना है, एंजॉय करना है। उसके बाद आप अपने बच्चे को एक छोटा इंस्ट्रूमेंट ला के दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए, ये आपको दिख रहा है एक इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, ये छोटा इंस्ट्रूमेंट ऐसा कुछ, इससे भी एक छोटा होता है ये वाला, ये भी आप ला के दे सकते हैं। ये थोड़ा टूटा हुआ है अभी, इसको गिव अवे करना है। तो अभी म्यूज़िक क्लास ज्वाइन नहीं करी, छोटा इंस्ट्रूमेंट घर में आ गया, दो तीन हज़ार रुपये का ऐसा आ जाता है। हाँ, इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि कंपनी का इंस्ट्रूमेंट ही लाएं, कोई भी अच्छी कंपनी का। वो आजकल टॉय वाले आ रहे हैं जो वो होते हैं बहुत ही हल्के, वो नहीं लाना, क्योंकि उसके प्रॉब्लम क्या है। हाँ, ये भी चलो बहुत अच्छा पॉइंट मेरे दिमाग में आया। मैंने कई बार देखा है म्यूज़िक शॉप्स पे ऐसे इंस्ट्रूमेंट बिकते हैं जिसमें कि जो सुर हैं उसके वो म्यूज़िक के हिसाब से सही नहीं होते, बेसुरे होते हैं। तो ये बात आपको किसी म्यूजिशियन से पूछ लेनी चाहिए कि जी ये वाला इंस्ट्रूमेंट खरीदें या ये वाला इंस्ट्रूमेंट खरीदें। आप अगर उसको शुरू से ही बेसुरा इंस्ट्रूमेंट लाओगे वो बजाएगा, उसके कान में बेसुरा म्यूजिक जाएगा। इवन जो आप जो शॉप्स पे जाइलोफोन बिकते हैं ना, टिंग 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 बजाने वाले, वो भी अगर आप ला रहे हैं तो सुरीला लाइए, बेसुरा मत लेके आइए। बेसुरे भी बहुत बिक रहे हैं एज अ टॉय। क्यों? क्योंकि शुरू से ही बच्चे के कान में सुरीला म्यूजिक जाना चाहिए, नॉट बेसुरा। ये बहुत सूक्ष्म चीज़ है सुर को पकड़ना, उसको शुरू से जो जो चीज़ वो सुनेगा वही पकड़ में आएगी। तो रिकमेंडेड ये है कि आप किसी कंपनी का ही खरीदो। उसके बाद उस छोटे बच्चे को देखिए कितनी प्रिपरेशन चल रही है, अभी म्यूजिक क्लास ज्वाइन नहीं करी है, ठीक है, इतनी प्रिपरेशन चल रही है अभी। उसको कॉन्सर्ट्स में लेके जाओ छोटे बच्चे को, उसको किसी ऐसे ही किसी music school में लेके जाओ, music school दिखाओ, ऐसा music school होता है, देखो ये गिटार क्लास चल रही है, ये वोकल क्लास चल रही है, ठीक है। आपके अगर कोई म्यूजिशियंस जानने वाले हैं, कोई गाते हैं तो घर पे कभी-कभी महफिल लगाओ, या फिर घर पे अगर आपके रिलेटिव्स, आपके फ्रेंड्स चाय पे आ रहे हैं तो उसको बच्चे को बोलो बेटे कोई गाना सुनाओ, ऐसे ही इस टाइप की चीज़ें छोटी मोटी आप कर सकते हैं। तो basically take him to the music school and concerts and make musical environment at home, ये पॉइंट्स हैं। अब इतना सब आपने कर लिया और वो जो इंस्ट्रूमेंट आप लेके आए हो वो भी उसको बीच बीच में दे दो, वो टू टा टू पी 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 करता रहेगा, कोई बात नहीं, let him play with the instrument. उसको पता चलेगा ये पतली आवाज़ निकलती है, ये मोटी आवाज़ निकलती है, इतना ही बहुत है। अब आप गए music school में, ठीक है, या आपने किसी प्राइवेट टीचर से बोला कि सर प्लीज़ कृपया करके हमारे बच्चे को संगीत की शिक्षा प्रदान करें। तो आपको क्या-क्या करना है, सबसे पहले आप ऐसे ही कोई क्लास मत ज्वाइन करो। Qualification of the teacher is very very important. आप पता करो कि ये जो टीचर है is he qualified in his work, क्योंकि बहुत सारे बगुले ऐसे भी घूम रहे हैं जो कौवे कौवे बगुले के उसमें जो आपको आपको तो पता नहीं है क्या है, लेकिन उनकी क्वालिफिकेशन पता करो कि भाई क्या है, तभी उनके साथ ज्वाइन करिए। उनका एक्सपीरियंस पता करिए कितने साल से सिखा रहे हैं, 20 साल का तजुर्बा है, 40 साल का तजुर्बा है। और what is the result of the teacher, यानी उन्होंने जिस बच्चे को सिखाया है तो उन्होंने जिनको सिखाया है उनमें से कितने बच्चे म्यूजिशियन बने। इस पर्टिकुलर music school में जहां आप जा रहे हो उस music school से कितने म्यूजिशियन बन के निकले हैं, ठीक है। और ये जो रिजल्ट है ये मैं प्रैक्टिकल रिजल्ट की बात कर रहा हूँ, ये मैं एग्जामिनेशन वाले रिजल्ट की बात नहीं कर रहा हूँ। वो बोलेंगे आपको कि जी हमारा बच्चा ग्रेड एट कर लेता, हमने ग्रेड एट करा दिया, हमने ये करा दिया, ग्रेड सेवन करा दिया। मैं इसको रिजल्ट नहीं मानता, this is not practical result, ठीक है। प्रैक्टिकल रिजल्ट है वो बंदे को आप बोलो कि ये म्यूज़िक बजाओ, उसने फटाफट बजा दिया। उसको बोलो ये कंपोजिशन है, इस पे कॉर्ड लिख के बजाओ जरा, एकदम से बजा दिया। ये गाना सुना, एक ओरिजिनल म्यूजिक बजा के दिखाओ, बजा के दिखा दिया, ठीक है। थ्योरी प्रैक्टिकल सर्टिफिकेट अच्छी चीज़ है, बट वो सेकेंडरी है। तो व्हाट इज रिजल्ट कि वहाँ उस इंस्टीट्यूशन से कितने म्यूजिशियन बन के निकले हैं। टीचर्स परफॉर्मेंस, टीचर जो खुद सिखा रहे हैं वो क्या बजाते हैं कि नहीं। आपने देखा कि हाँ बहुत बड़े शोरूम में एक शर्ट लगी हुई है, आठ हज़ार रुपये की है, खरीद लो। उसमें ये भी देखो कि वो सच में उसका मटेरियल उतना तगड़ा है कि नहीं, उस टीचर के क्या परफॉर्मेंस है, खुद कितना बजाते हैं, ठीक है। कई बार आपको बोलेंगे कि भाई हाँ ये हमारा इंस्टीट्यूट बहुत बड़ा है, ये है वो है, तो आपको अच्छे से एकदम देख के, क्योंकि this is very important point जो आपको, क्यों, क्योंकि ये चाइल्ड की पहली बेसिक शिक्षा हो रही है, ये जो बेस है ना, ये बेस बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ अगर गड़बड़ हो गई तो फिर गड़बड़ ही गड़बड़, बहुत लंबा चलेगा। अब देखिए, there are two types of musical kids, ठीक है। पहला होता है, हो सकता है आपका चाइल्ड जो हो वो प्रोडिजी हो, कि वो इतना अच्छा है म्यूजिक में कि वो खुद ही सब कुछ बजा रहा है और क्लास करने से पहले ही आपको पता चल जाता है कि भाई ये तो बहुत ही खुद ही बजा लेता है, ये है वो है। तो प्रोडिजी चाइल्ड जो होते हैं, जो अच्छा करते हैं, बहुत बहुत सही, उनको एक, एक मिनट में चीज़ समझ में आती है, उनको, उनके लिए अच्छा होता है कि आप किसी अच्छे टीचर से सोलो क्लास उनको ज्वाइन कराओ, क्योंकि उनकी स्पीड बहुत तेज होती है। अगर आपको लगता है एवरेज चाइल्ड है, नॉर्मल है, इसको अभी, अभी टेस्टिंग पीरियड है, टेस्ट करना है दो तीन महीने के, कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तब आप उसको, अ, ग्रुप क्लास कराओ, वो बहुत अच्छा रहेगा। एनवायरनमेंट साथ में एक साथ सब प्ले करेंगे, वो सब करेंगे, वो बहुत अच्छा है उसके लिए, वो है, ठीक है। तो जो बहुत अच्छा है म्यूजिक में उसको सोलो क्लास करा दो, और जो नॉर्मल स्टूडेंट्स है हॉबी क्लास करा दो, ग्रुप क्लास करा दो, वो उनके लिए ठीक रहता है। तो क्लास आपने ज्वाइन करा दी। अब क्लास ज्वाइन करने के बाद वो उसकी क्लास, म्यूजिकल क्लास चल रही है, म्यूजिक सीख रहा है वो। अब आपको क्या क्या करना है, थोड़ी उस पर बात करते हैं। आपको देखना है कि आपके बच्चे की वीकली इंप्रूवमेंट क्या है, उसने एक वीक में क्या सीखा, इस पे आपको ऑब्जर्वेशन रखनी है, नज़र रखनी है, ठीक है। जो जो उसने सीखा है एनफ है क्या वो और ज़्यादा, क्योंकि आपका बच्चा आपको पता है और ज़्यादा कर सकता है, और ज़्यादा कर सकता है तो और ज़्यादा कराओ, what is the problem. Monthly improvement क्या है, ईयरली इंप्रूवमेंट क्या है, ठीक है। असेसमेंट मांगो कि भैया इस इन्होंने क्या क्या सीखा जरा मुझे बताओ। उसके बाद टॉपिक आता है एग्जाम का। एग्जाम आपको तभी करना है जब जो बच्चा है वो सच में रेडी है एग्जाम के लिए। एग्जाम को कभी भी थोपना नहीं है, थ्रस्ट उसके ऊपर थोपना नहीं है कि भाई एग्जाम ही करो, सर्टिफिकेट ही चाहिए, ठीक है। तो एग्जाम तभी करो, टीचर को, को बोल दो कि सर इसको एग्जाम तब कराना जब ये सच में रेडी प्रैक्टिकल बजा रहा है। प्रैक्टिकली बजाते बजाते ग्रेड वन पे पहुंचे, ग्रेड वन का एग्जाम, प्रैक्टिकली बजाते बजाते टू पे पहुंचे, अब ग्रेड टू का एग्जाम। कभी भी थोपना नहीं, कोई फायदा नहीं है उसका लॉन्ग टर्म में, बेकार है।
ठीक है, उसके बाद आपको रखना है balance of his interest and his syllabus. दो चीज़ों का बैलेंस रखना है आपको बच्चे की म्यूजिकल क्लास में। उसका इंटरेस्ट किस चीज़ में है वो भी सीखे, और उसको जो सीखना चाहिए सिलेबस, जैसे स्टाफ नोटेशन हो गई, थ्योरी हो गई, वो भी सीखे, दोनों का बैलेंस। क्योंकि ऐसा देखा गया है कि खाली अगर सिलेबस सिलेबस चलता रहता है तो खास तौर पे छोटे बच्चों का इंटरेस्ट डाउन चला जाता है। अरे ये क्या है, क्योंकि उसमें ज़्यादातर Western सॉन्ग्स है, ज़्यादातर ऐसे म्यूज़िक है, क्लासिकल म्यूज़िक है, बच्चे ने कभी सुना नहीं होता, वो कहता है क्या क्या बजा रहा हूँ। तो प्रोडिजी चाइल्ड तो कर लेते हैं, जो अच्छे हैं म्यूज़िक में वो तो कर लेते हैं, उनको तो कुछ भी सुनाओ बजा देंगे। जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनको प्रॉब्लम आती है, वो कहते हैं ये कौन सा गाना है। तो एक बैलेंस बना के चलो श्रेयम और प्रेयम दोनों में, ठीक है। श्रेयम मतलब जो उसके लिए श्रेष्ठकर है वो भी सीखे, और प्रेयम जो उसको प्रिय है वो भी सीखे। श्रेयम और प्रेम दो वर्ड्स आप याद रखिए, दोनों में बैलेंस हमेशा चलना चाहिए। थोड़ी दिन उसने सिलेबस की चीज़ें करी करी करी, थोड़ा सा आपको लगे बोर हो रहा है, अब इसको कौन सा गाना सीखना है, ये सीखना है, हिंदी सॉन्ग, इंग्लिश सॉन्ग, नया सॉन्ग, पुराना सॉन्ग, जो भी पसंद है सिखा दो, नो प्रॉब्लम, बैलेंस बन जाएगा। अगला पॉइंट है प्रैक्टिस के ऊपर। आपको ऑब्जर्व करना है, पेरेंट्स को ऑब्जर्व करना है कि उनका जो चाइल्ड है वो प्रैक्टिस कैसे करता है घर में। एक हफ्ते में एक दिन तो क्लास होती है, लेकिन उसके बाद आप देखो क्या खुद जाके रोज़ उठाता है इंस्ट्रूमेंट, प्रैक्टिस करता है, या आपको धक्का मारना पड़ता है, बेटे जाके प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करो। जो छोटे बच्चे हैं उनको कभी-कभी रियलाइज नहीं होता कि ये रोज़ करने की चीज़ है, उनको आपको बताना पड़ेगा it's a everyday work, it's a everyday practice. उनको लगता है कि हफ्ते में एक दिन क्लास होगी, अच्छा बाकी दिन खेलेंगे, अभी ये एक दिन क्लास होगी, उससे नहीं होता। हो सकता है अभी भी जो वीडियो सुन रहे हो उनको भी ये पहली बार पता चले कि एक दिन क्लास करके फिर उसका रोज़ अभ्यास करना है, ये इसका सिस्टम है, इसी सिस्टम से चलना है, ठीक है। तो अगर उसको रियलाइज़ नहीं है उसको बोलो कि ये रोज़ प्रैक्टिस करनी है, और अगर खुद ही प्रैक्टिस कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है, खुद ही जाके बच्चा प्रैक्टिस कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन आपको थोड़ा ऑब्जर्व करना है कि हमें धक्का मारना पड़ता है उसको प्रैक्टिस के लिए या वो खुद ही करता है। और म्यूज़िक क्लास ज्वाइन करने के बाद भी परफॉर्मेंसेस करनी चाहिए आपको, छोटी-छोटी परफॉर्मेंस घर में ही, जैसे कोई आए हैं मेहमान, उसको बोलो भैया चलो आप आज, आज पार्टी है शाम को घर में, आपकी परफॉर्मेंस होगी, ऐसे करके, या कहाँ जहाँ भी आपको मिले, जहाँ भी चांस मिले वहाँ ज़रूर प्ले करें, डजेंट मैटर अच्छा बुरा क्या। इसके लिए एक कम से कम एक सॉन्ग अच्छे से प्रिपेयर करके रख लो, जहाँ भी परफॉर्मेंस करनी हो उसी को बजा दो। धीरे धीरे उन नंबर ऑफ सॉन्ग्स बढ़ाते रहो, दो सॉन्ग तीन सॉन्ग ऐसे करके, कि जब परफॉर्मेंस का टाइम आए तो आपको सोचना ना पड़े क्या बजाना है, वही बजाना है, ठीक है।
अब देखिए म्यूज़िक क्लास चल रही है। अगर आपको लगता है कि उसका इंटरेस्ट नहीं हो रहा है म्यूज़िक क्लास में, क्योंकि ज़रूरी नहीं है दुनिया का हर बच्चा म्यूजिशियन हो, दुनिया का हर बच्चा फुटबॉलर हो, दुनिया का हर बच्चा आ, क्या बोलते हैं सॉफ्टवेयर बनाए, ज़रूरी नहीं है। तो आप नोट करो कि अगर उसका इंटरेस्ट नहीं है तो उसको ब्रेक दे दो, एक ब्रेक दे दो। अगर बहुत लंबा खिंचता है, मैंने देखा, मैं कई ऐसे इंस्टीट्यूट्स में मैंने ऑब्जर्व किया है, दस दस साल से लोग सीख रहे हैं, दस साल से, ठीक है, और क्या कर रहे हैं, एक ही सॉन्ग बजा रहे हैं। तो ऐसी लर्निंग का क्या फ़ायदा, एक ही सॉन्ग बजा रहे हैं या खाली एग्ज़ाम ही एग्ज़ाम करे जा रहे हैं और कुछ सीख ही नहीं रहे। उसको देखो इंटरेस्ट नहीं है कोई बात नहीं, हमने बैलेंस भी बनाया, ठीक है, इंटरेस्ट और सिलेबस का बैलेंस भी बनाया। अब भी अगर उसका इंटरेस्ट नहीं हो रहा है तो उसको कॉज को ढूंढो, क्या कारण हो सकता है। कभी कभी मैं तेरह चौदह साल की उम्र में जब बच्चा जाता है तो वहाँ पे उसका थोड़ा सा फोकस हिलने लगता है कि ये ये क्या है, ये क्या है करके, तो कभी कभी उस एज में भी उसका बैलेंस जो उसका इंटरेस्ट है वो खत्म वो होता है। कोई बात नहीं, ब्रेक दे दो, कारण आपको मिलता है, कारण अगर मिलता है कि भाई किस लिए उस वो नहीं कर पा रहा है तो ठीक, अदरवाइज नहीं मिलता कोई बात नहीं, गिव हिम अ ब्रेक, एक महीना दो महीना तीन महीना, लेट हिम सेटल डाउन, कोई बात नहीं, उसको करके और फिर दोबारा इंटरेस्ट डेवलप होगा धीरे धीरे, क्योंकि एक ही चीज़ को करते करते ना ज़्यादा बंदा पक जाता है। ब्रेक ले लो। In fact I recommend breaks लेना बहुत अच्छी बात है, इंपॉर्टेंट है, कंटिन्यू करो, बहुत लंबा मत खींचो। उसको पूछो कि भाई उसको एग्जैक्टली करना क्या है, उसको फुटबॉल खेलना है, उसको सिंगिंग, कभी कभी ऐसा भी होता है उसको गिटार बजाना है और उसको पेरेंट्स Piano सिखा रहे हैं, या उसको सिंगिंग करनी है, या उसको कुछ और करना है। अभी क्रिकेट का जब वर्ल्ड कप हो रहा था तो मैंने देखा सारे बच्चे क्रिकेट खेलना शुरू हो गए, करने दो, फुटबॉल का चल रहा है तो फुटबॉल खेलना शुरू हो गए, दो दो तीन तीन महीने सब करा लो, ठीक है। वो घूम फिर के अगर असली में म्यूजिक करना होगा, घूम फिर के आएगा, वापस म्यूजिक पे आएगा, वापस अपना इंस्ट्रूमेंट उठाएगा, वापस बैठेगा। अगर नहीं है तो फिर वो उसी चीज़ को पकड़ेगा जो उसको करना है। तो ऐसे आपको ये चीज़, इन सब चीज़ों पे ध्यान देना है। इन केस एक परसेंट अगर आपको लगता है कि वो उसका सच में ही इंटरेस्ट नहीं है म्यूज़िक में, तो आप उसको छुड़वा सकते हैं, किसी दूसरी चीज़ में उसका जो है इंटरेस्ट बनेगा, वो वो करेगा, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट मैंने आपके साथ शेयर किए, मुझे लगा कि इस चीज़ पे वीडियो बनाना ज़रूरी है, पेरेंट्स काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं, तो आई होप इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। Thank you very much, bye bye.